इंडिये से बाहर निकाल दिये गए मुकेश चहनी को लेकर लगतार सवाल है कि मुकेश चहनी का अगला स्टेप क्या होगा? किन दलों के साथ गड़बंदन होगा? कहा जाएंगे? क्या घड़वापसी होगी? घड़वापसी काने का मतलब है कि क्या महागडबंदन में जाएंगे? सहनी दिल्ली गए हैं हो सकता है लालो पुरचाद यादो को हमेशा वो मानते रहे हैं आज भी कहते हैं कि लालो पुरचाद यादो गड़ीव अर्टि पिछरा समाज के नेता हैं बेशक तेज़स्वी आदों के साथ उनका जो मेल जो है वो नहीं खापाता हो लेकिन लालो पुर्चाद आदों को नेता जो है वो जरूर बानते हैं अब याद किजिए वो दोर विधानसवा चुनाव का वक्त था इस वक्त मुकेश सहनी महाग नंधन का अंग हुआ करते थे और प्रेस कॉन्फरेंस से उठकर निकल गया थे और साब्तव पर उनका आरोग था कि तेज़स्वी आदों ने खंजर घोपने का काम किया उसके बाद BJP के साथ गए, NDA के साथ गए, उसके बाद NDA ने भी BJP नेविने सीने में खंजर को अपने का काम किया अब मुकेश सहनी को लेकर लगतार सवाल उठा अब यार के डाजमित में दो दलों को लेकर मुकेश सहनी और चिराग पासवान को लिखा कि दो जो दल है उनका अगला ठीकाना क्या होगा क्या तेज़स्वी के साथ जाएंगे क्योंकि ये तमाम जो दल है चाहीं चिराग पासवान की बात कर लिजाए चाहीं मुकेश सहनी की बात कर लिजाए कहीं न कहीं तेज़श्वी आद उनकी पार्टी है उनका जो गडबन्न उनके विचारों से मेल खाती है तो ऐसे में एक सवाल बनता है कि भ्यार की राणित में एक नया समिकरन जो है वो बढ़ने वाला होगा तमाम जो एक सोच वाले जो दल है मुखे सैनी के बात कर ले जा च अगरने मुलाकात करनी भी होगी तो वो पटना में तेज़श्वी आदों से कर सकते हैं वहां भी अपनी बातों को रख सकते हैं और बात रही गडबन्धन की तो उनकी बिना सर्थ चुकि वो वक्त था जब वो सर्थ प्याए थे हाला कि ये बात उनकी नहीं कर लेकिन आज मुकेश सहनी के तरब से कोई प्रतिक्रिया सामने निकलके नहीं आई है अब राजद के तरब से भी ओफर है मुकेश सहनी को कि वो बिना सर्थ महागरन्धन का अंग बनना चाहते हैं तो वो बन सकते हैं मुकेश सहनी के तरब से अब तक कोई प्रतिक्रिया इस पे नहीं आ झाल